Inductive में क्या है कि हम जनरल से एक स्टेटमेंट ले लेते हैं और उसको स्पेसिफिक करते हैं, उसको पैटर्न्स मालूम करते हैं कि इसमें क्या पैटर्न्स हैं ताकि हम उसमें स्पेसिफिक पे आ जाएं। जबकि deductive में हमारे पास एक स्पेसिफिक कॉन्सेप्ट होता है और हम उसी से रिजल्ट निकाल के उसको जनरलाइज करते हैं कि जी ये चूंकि देखें अक्सर आप क्वेश्चन ये भी पूछ लेते हैं आपसे कि जी आपकी थ्योरी की क्या या आपकी research की जनरलाइजेबिलिटी कितनी है। अब एक बंदे ने एक स्कूल पे research की है और 20 लोगों पे research कर दी तो उसकी जनरलाइजेबिलिटी पे तो क्वेश्चन ही आ जाएगा कि यार इसका तो फ़ायदा क्या है, इसको तो हम कहीं और अप्लाई नहीं कर सकते, जनरलाइज ही नहीं कर सकते। तो deductive में क्या है, स्पेसिफिक से जनरल की तरफ हम आते हैं ताकि जनरलाइजेबिलिटी देखें। और inductive में हमारे पास ऑलरेडी एक ब्रॉड होता है, एक we just research goal is to infer theoretical concepts. जैसे मैंने कहा कि लोग पाकिस्तान में आर्ट मूवीज़ क्यों नहीं देखते, तो बस अब एक इन्फर है, अब उसको हम मालूम करेंगे, लोगों को ऑब्जर्व करेंगे, इंटरव्यूज़ करेंगे, पूछेंगे तो कुछ ना कुछ निकल के आएगा कि यार क्यों नहीं देखते। तो ये इसमें तो inductive theory is called as theory building. इसमें हम थ्योरी बिल्ड कर रहे होते हैं। तो एंड में मैं थ्योरी बिल्ड कर दूंगा फॉर एग्जांपल कि यार चूंकि हम इस पे आदी नहीं हैं, हमें शुरू से ही वो इंडियन मूवीज़ वगैरह वगैरह हमने देखी हैं या इंग्लिश बॉलीवुड की मूवीज़ देखी हैं तो हम इन्हीं को पसंद करते हैं वगैरह, मिसाल दे रहा हूँ। तो हमने क्या किया, एक थ्योरी बिल्ड कर दी, तो वो नॉर्मली inductive approach में होता है, जबकि थ्योरी टेस्ट की जाती है deductive approach के अंदर। So here that the goal of the theory testing is not to test the theory but possibly to refine and improve the theory. तो पहले क्या था, थ्योरी बिल्ड कर रहे होते हैं और यहाँ पे हम थ्योरी को या टेस्ट कर रहे होते हैं या मजीद उसको रिफाइन कर रहे होते हैं। सॉरी, देखिए ये आ रहा है, थ्योरी है हमारे पास, hypothesis बनाया, ऑब्जर्वेशन बनाई, उसको कंफर्म कर दिया या रिजेक्ट कर दिया कि ये थ्योरी ये ऐसा is it significant yes और नो। जबकि इसमें रिवर्स में चलते हैं, थ्योरी से हम बात ऑब्जर्वेशन से शुरू करते हैं, पैटर्न्स डेवलप करते हैं कि चूंकि यहाँ पे इस तरह के लोग रहते हैं, ऐसे हुआ ये हुआ, और फिर उसे टेंटेटिव hypothesis बना के और किसी कंक्लूजन पे पहुंच के हम कहते हैं यार ये एक पोस्टुलेट है, एक थ्योरी है, और फिर उसको बाद में फिर deductive वाले नॉर्मली टेस्ट कर रहे होते हैं। सो, ये हमने कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स को आज समझने की कोशिश की है। हमारा।